Hello friends, welcome to evolution learning academy. देखिए आज हम बात करेंगे frog के Urogenital system के बारे में। इसकी जो प्रीवियस लेक्चर थी उसमें हमने मॉर्फोलॉजी, डाइजेस्टिव सिस्टम, रिस्पायरेशन, सर्कुलेशन सब कुछ कंप्लीट कर लिया था। तो इस Urogenital system में दो चीज़ मिलेगी आपको, एक्सक्रीशन और इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम। इस video का पीडीएफ मैं telegram चैनल पर अपलोड कर दूंगा, वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड करिएगा, जिसका पासवर्ड मैं इसी video के बीच में बताऊंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो video को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरू करते हैं video. देखिए इसमें लिखा गया है Urogenital system of frog. तो frog का ये Urogenital system है, इसके नाम से समझ में आ रहा है कि इसमें यूरो यूरिनरी सिस्टम और इसमें क्या है रिप्रोडक्टिव सिस्टम, दोनों इंक्लूड होगा। ओके, देखिए ये क्या है, associated closely frog and are jointly refers to urogenital system. तो frog में क्या होता है अभी मैं आगे, आगे आपको दिखाऊंगा। Frog में जो उसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है मेल का और उसका यूरिनरी सिस्टम, वो दोनों क्या होता है, वो दोनों ज्वाइंट होता है, इसलिए इसको बोलते हैं क्या, Urogenital system. ठीक, देखिए क्या है, it is primary involve in assisting the frog carry out urine excretion and reproduction. तो ये जो इसका सिस्टम होता है ये क्या करता है, ये यूरिन के एक्सक्रीशन के लिए और रिप्रोडक्शन के लिए इन्वॉल्व होता है। इसमें क्या लिखा है, the main excretory product of frog is urea, तो हेंस frog is ureotelic. तो हेंस ये क्या है, ये जो frog होता है ये यूरियोटिलिक होता है और इसका जो टैडपोल होता है वो क्या होता है, वो होता है क्या, अमोनो, अमोनोटिलिक। वो frog क्या होता है, इसका टैडपोल वो अमोनोटिलिक होता है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। इसमें क्या लिखा है, the excretory system is the same in both male, male और फीमेल में जो एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है वो सेम होता है, बट जो उसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है वहाँ पे हमें डिफरेंस दिखाई पड़ता है कि आपको पता है कि अगर मेल होगा तो उसमें टेस्टिस पाया जाएगा और फीमेल है तो उसमें क्या पाया जाएगा, ओवरी। देखिए इसमें क्या क्या पाया जाता है, इसमें पाया जाएगा फिल्टर, ब्लड के फिल्टर के लिए किडनी पाई जाएगी, आपको पता है। यूरेटर्स पाए जाएंगे जो कि ट्रांसपोर्ट करेगा यूरिन को किडनी से, अ, ब्लैडर में। फिर क्या पाया जाएगा, क्लोएका। ये क्लोएका क्या है, कॉमन ओपनिंग है, किसके लिए है, ये एग, स्पर्म, यूरिन और फीसेस के लिए कॉमन ओपनिंग है, मैंने आपको बताया था पहले भी। तो ये क्या है, क्या पाया जाता है इसमें, क्लोएका। और क्या पाया जाएगा, स्टोर करने के लिए यूरिनरी ब्लडर जो कि यूरिन को स्टोर करेगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। देखिए क्या लिखा है, in frog the sexes are separated. Frog में क्या होता है, जो सेक्सेस होते हैं वो सेपरेट होते हैं, हेंस दे डायोसियस। तो वो क्या है, वो डायोसियस है, उसमें सेक्सेस सेपरेट है। तो क्या लिखा है, that is to say the male and female frog can be distinguish identify externally only during the season of breeding. तो केवल ब्रीडिंग सीजन में हम मेल और फीमेल को देख के डिस्टिंग्विश वो अंतर कर पाएंगे। कैसे कर पाएंगे, आपको पता है कि मैंने जो फर्स्ट लेक्चर मॉर्फोलॉजी बताया था उसमें दिखाया था कि जो मेल होता है उसके पास क्या पाया जाएगा, उसके पास पाया जाएगा कॉपुलेटरी पैड।
मैंने बताया था आपको। और उसके पास क्या पाया जाएगा, उसके पास पाया जाएगा मेल में क्या पाया जाएगा, वोकल सैक पाया जाएगा, जो क्या करता है, जो क्या करता है, लाउडर साउंड को प्रोड्यूस करता है। जबकि फीमेल में, फीमेल में ऐसा, जो कि फीमेल में क्या होता है, फीमेल में ऐसा नहीं होता है। और मेल और फीमेल को हम अलग अलग पढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं क्या, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम या मेल का Urogenital system. ओके, चलिए देखिए इसमें क्या लिखा है, Urogenital system of frog. क्या है ये, मेल का देखते हैं। तो मेल में क्या पाया जाएगा पता है, किडनी कॉमन है मेल फीमेल दोनों में, urinary bladder common, ureter common. तो यहाँ पे क्या दिखाई पड़ रहा है हमें, टेस्टिस, और क्या दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे, बिडर्स कैनाल। ये एग्जाम में पूछ सकता है बिडर कैनाल क्या होता है, वासा इफ्रेंशिया आपको पता है, और ये क्या है, क्लोएका, ये कॉमन है। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। देखिए अगर हम उसका डाइसेक्शन करते हैं frog का, तो हमें यहाँ पे बीन शेप की दो किडनी दिखाई पड़ती है, डार्क रेड कलर की है। यहाँ पे क्या है ये, बीन शेप की जो दो किडनी दिखाई पड़ेगी हमें। देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। देखिए किडनी दिखाई पड़ेगी और हमें क्या दिखाई पड़ेगा, मेल में टेस्टिस, यहाँ पे दो टेस्टिस दिखाई पड़ेंगे। चलते नेक्स्ट स्लाइड। देखिए ये क्या है, मेल का यूरोजेनाइटल ऑर्गन। इसमें क्या दिखाई पड़ रहा है सबसे ऊपर, इसमें दिखाई पड़ रहा है हमें सबसे ऊपर यहाँ पे फैट, इसमें क्या दिखाई पड़ रहा है हमें, फैट बॉडी यहाँ पे दिखाई पड़ रही है। ओके, फिर मैंने क्या बताया, इसमें पाई जाएंगी किडनी, तो यहाँ पे दो किडनी हमें दिख रहा है। ओके, इसमें क्या पाया जाएगा, टेस्टिस, तो यहाँ पे हमें टेस्टिस भी दिख रहा है। अब देखिए जो मैंने, जो इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो देखिए क्या हुआ है। अब देखिए जो फैट बॉडी है वो क्या करता है, रिजर्व फूड मटेरियल काम करता है। अब देखिए जो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो इसका टेस्टिस है ये इंटर कहाँ किया हुआ है, इस किडनी के अंदर, इस किडनी के अंदर ये इंटर किया हुआ है। और जाके ज्वाइन किससे हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे जो बिडर कैनाल दिख रही है, यहाँ पे जो बिडर कैनाल है इससे जाके यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ज्वाइंट है। अब ये क्या करेगा, तो इससे जो स्पर्म निकलने वाला है, और देखिए जो ये पतली पतली कैनाल उसको क्या बोलते हैं, वासा इफ्रेंशिया। वासा इफ्रेंशिया जाके कहाँ कनेक्ट है, इस ब्लेडर कैनाल से। देखिए ये क्या करेगा, ये कलेक्ट करेगा पूरा यूरिन और स्पर्म। स्पर्म जाके कहाँ स्टोर होगा, इस सेमिनल वेसिकल्स में, और जो यूरिन होगा वो कहाँ, इस यूरेटर थ्रू कहाँ चलाएगा, इस रेक्टम में। रेक्टम में देखिए क्या हो रहा है, रेक्टम में ये ओपन हो रहा है, रेक्टम में ओपन है। रेक्टम आपको पता है कि ये फीसेस के लिए जो उसका डाइजेस्टिव अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल है उसके लिए ये काम आता है रेक्टम। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, ब्लैडर, तो ब्लैडर क्या स्टोर करेगा, यूरिन। तो ये देखिए ये तीन तरह से कॉमन ओपनिंग हो गई किसकी, यहाँ पे स्पर्म भी जाएगा इस टेस्टिस से, और यहाँ पे क्या जाएगा, यूरिन भी जाएगा, और यहाँ पे फीसस भी जाएगा। तो ये क्या है, हो गया कॉमन ओपनिंग, जिसको बोलते हैं हम लोग क्लोएका। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, किडनी। अब इसकी किडनी को हम देखते हैं डाइसेक्शन करके, तो यहाँ पे क्या दिखाई पड़ता है, ये किडनी का टीएस देखिए, यहाँ पे टीएस है इसका किडनी का। अब देखिए क्या कर रहा है, किडनी आर डार्क रेड। आप अभी मैंने आपको दिखाया था bean like structure compact occurring in the pair located posterior. तो पोस्टीरियर साइड पे क्या होता है बॉडी के, ये both side of vertebral column, vertebral column के अगल बगल बोथ साइड क्या होता है पोस्टीरियर पे ये किडनी पाई जाती है। ईच किडनी कंसिस्ट मेनली, Many functional structure unit. देखिए किडनी की जो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट हमारे अंदर क्या है, नेफ्रॉन्स, और यहाँ भी क्या है, नेफ्रॉन्स, तो इसको बोलते हैं क्या, यूरिनीफेरस ट्यूब्यूल। देखिए मैंने क्या बताया, उसमें क्या पाया जाएगा, यूरिनरी ब्लैडर पाया जाएगा। आपको पता है ब्लैडर क्या करेगा, ये स्टोर करेगा यूरिन को। आपने मैंने आपकी मैंने आपको पिक्चर में दिखाया था। ये क्या है, यूरेटर। तो यूरेटर क्या होगा, यूरेटर और the urogenital duct occurs pair, pair में प्रेजेंट होगा, दोनों साइड दो किडनी है तो दोनों साइड से ये निकलेगा। अब देखिए मेल में क्या कहते हैं हम इसको, इसको मेल में कहेंगे हम Urogenital system. क्यों? क्योंकि जो इसकी टेस्टिस था वो कहाँ पेनिट्रेट था, वो गया था। देखिए ये इसका टेस्टिस है, ये कहाँ गया हुआ है, इस किडनी के अंदर, किससे जुड़ा हुआ है, बिडर कैनाल से। और ये क्या है, ये जितने दिख रहे हैं हमें, ये क्या है, यूरिनीफेरस ट्यूब्यूल, या इसका इसको बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं हम लोग नेफ्रॉन्स। अब देखिए क्या करेगा, जितने भी ये यहाँ पे स्पर्म, देखिए यहाँ से टेस्टिस से स्पर्म जाएगा और ये कहाँ कलेक्ट होगा, इस यूरेटर के थ्रू जाएगा कहाँ पे, बॉडी के बाहर। ओके, देखिए ये क्या है, ये है टेस्टिस। अब देखिए these structure occur a pair, अभी आपने देखा कि पेयर, अभी आपको मैंने पिक्चर में दिखाया था येलो कलर का था यहाँ पे, ओवाइड ओवल शेप का था यहाँ पे दिखा है। अब क्या लिखा है ये, ये अपर सेक्शन ऑफ किडनी, ये किडनी के अपर पार्ट में पाया जा रहा था। इसके जो बाहर के स्ट्रक्चर उसको क्या बोल रहे थे, उसको बोलते हम लोग पेरिटोनियम और मीजोक्रियम। ओके, देखिए अब देखिए इसमें क्या क्या दिखाई पड़ रहा है आपको। आपको पता है कि स्पर्म अगर आप देखेंगे तो इसमें क्या दिखाई पड़ेगा, स्पर्मेटोगोनिया पहले होता है, बनता है, फिर क्या बनेगा, उसके बनेगा स्पर्मेटोसाइट, स्पर्मेटिड, फिर बनेगा स्पर्मेटोजोआ। तो इसमें आपको देखिए किडनी में जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है इसकी इसमें सभी स्ट्रक्चर आपको दिख रहे हैं। देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। देखिए मैंने आपको दिखाया था बिडर कैनाल, तो क्या लिखा है, it is a canal into which the vasa efferentia open. तो वासा इफ्रेंशिया मैंने आपको दिखाया था कि वासा इफ्रेंशिया किडनी से होते हुए कहाँ जाएगी, इस बिडर कैनाल में। और ये बिडर कैनाल क्या करेगा, this structure is responsible for passing urine. और ये क्या करेगा, यूरिन और ओवा और ये स्पर्म, ये क्या करेगा, ये तीनों को कलेक्ट करेगा। अगर मेल होगा तो उसमें स्पर्म को कलेक्ट करके और यूरिन कलेक्ट करके कहाँ पहुँचाएगा, यूरेटर में। ओके, वासा इफ्रेंशिया आपने देखा था 10 से 12 वासा इफ्रेंशिया टेस्टिस से निकल के कहाँ जा रहे थे, ये अपने मीजोक्रियम को क्रिएट मतलब प्रिंटेड करके कहाँ पहुँच रहे थे, किडनी के अंदर। ओके, फिर क्या है क्लोएका, आपने देखा था क्लोएका क्या है, कॉमन ओपनिंग है किसके लिए, यूरिन के लिए, फीसेस के लिए और स्पर्म के लिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। देखिए ये क्या है, urogenital system of frog. Frog के अगर फीमेल को देखते हैं हम तो उसमें ये स्ट्रक्चर पाया जाएगा, क्या पाया जाएगा, किडनी, ओवरी, यूरिनरी ब्लैडर, ये कॉमन है, यूरेटर देखा कॉमन आपने, तो इसमें क्या पाया जाएगा, यूरी ओवरीज और क्या पाया जाएगा, ओवी डक्ट और क्लोएका। चलिए देखते हैं, क्या लिखा है, the common structure in both male and female urogenital system in frog are kidneys. तो जो Urogenital system क्या होगा, वो किडनी है मेल और फीमेल दोनों में। इसमें क्या पाया जा रहा है, इसमें पाई जाएगी ओवरी। अब देखिए अब क्या है ये ओवरी, जो डायरेक्शन किया हुआ पिक्चर उसमें दिखाऊंगा। इसमें क्या लिखा है, it is a pair structure present closely to kidney. ये पेयर स्ट्रक्चर है जो कि किडनी के चारों तरफ प्रेजेंट, दोनों साइड प्रेजेंट है। This yellow colour, ये भी येलो कलर का होगा, present outside of the kidney, kidney के आउटसाइड दिखाई पड़ेगा आपको। उसके बाहर जो पेरिटोनियम है उससे क्या होगा, ये उससे ये अटैच होगा किडनी के, किडनी के चारों तरफ। ओके, अब देखिए क्या होगा, through the process of oogenesis. तो अगर ओवा बनेगा तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग oogenesis. अब मेच्योर, क्या लिखा है, अब mature female release close to 25 से 3000 ओवा आपको एक बार में दिखाई पड़ेंगे। देखिए यहाँ पिक्चर में देखिए, ये पूरा स्ट्रक्चर किसका है, ये टीएस है एक ओवरी का। आगे अभी मैं आपको आगे दिखाता हूँ। चलिए देखिए नेक्स्ट, देखिए मैंने क्या बोला कि येलो कलर का पाया जाएगा, तो इसमें ओवरी नहीं दिखाई पड़ रही, पर यहाँ पे क्या दिखाई पड़ रहा है आपको, ओविडक्ट दिखाई पड़ रहा है, जो अभी आपको मैं दिखाऊंगा ओविडक्ट दिखाई पड़ रहा है। और ये क्या देखिए, ये है एग। देखिए यहाँ पे देखिए आपको क्लियर होगा। देखिए होता क्या है, यहाँ पे क्या दिखाई पड़ रहा है, मेसोवेरियम। ओके, मेसोवेरियम क्या है, ये किडनी के चारों तरफ क्या है, किडनी के चारों तरफ पाया जा रहा है ओवरी। ओके, अभी मैं दिखाया आपको ओविडक्ट, तो इससे जो ओवरी, जो ओवम निकलेगा वो कहाँ जाएगा, इस ओविडक्टल फनल के थ्रू, फनल के थ्रू कहाँ चला जाएगा, इस ओविडक्ट। ओविडक्ट से होता हुआ कहाँ जाएगा, इस ओविसैक में। अभी मैंने आपको दिखाया ओविसैक से फिर कहाँ जाएगा, इस रेक्टम में। अब देखिए ये क्या है, ये कॉमन ओपनिंग है। कैसा कॉमन कैसा, ओविडक्ट की ओपनिंग, यूरेटर की ओपनिंग, और यहाँ पे क्या है, क्लोएका की ओपनिंग। सॉरी, अब यहाँ पे क्या है, ब्लैडर की ओपनिंग। तो ये क्या है, कॉमन डक्ट, जिसको बोलते हैं हम लोग क्लोएकल अपर्चर। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड। देखिए ये क्या है, ये है ओवी, ओविडक्ट के बारे में देखिए, ये आपको मैंने दिखाया अभी। अब देखिए ये जो यहाँ पे राइप अनफर्टिलाइज राइप एग है वो कैसा होता है। देखिए यहाँ पे क्या है, इस एनिमल पोल दिखाई पड़ रहा है, आपको पता है दो पोल होते हैं, वेजिटल पोल। ओके, तो ये क्या है, ये एक स्ट्रक्चर है। अगर अनफर्टिलाइज एग है किसका, frog का, तो वो इसका स्ट्रक्चर है। देखिए इसमें मेम्ब्रेन पाई जाती है, inner vitelline membrane, outer vitelline membrane, nucleus. Okay, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब इसमें क्या होता है, किडनी में ब्लड सप्लाई कैसे होती है, ये मैंने आपको दिखाया पूरा रिप्रोडक्टिव सिस्टम अभी, और अब अभी आपको बताता हूँ क्या इसका एक्सक्रीटरी सिस्टम। देखिए ब्लड क्या होगा, renal portal vein and renal arteries के थ्रू ब्लड अंदर या बाहर जाता है किडनी से, आपको पता है।
Majorly blood constitute urea and excretory product. तो ब्लड में क्या होगा, यूरिया होगा और एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होगा। फिर क्या लिखा है, the renal arteries branches in a kidney, जो रीनल आर्टरीज होगा क्या होगा, किडनी, अभी आपको दिखाऊंगा मैं इस बाद में रीडिवाइड किससे होती है, फॉर्मिंग अ एफरेंट आर्टरियोल्स। तो आपको इफरेंट और एफरेंट पता है, तो एफरेंट क्या होगा, जब किडनी के अंदर इंटर करेगा वो डिवाइड होगा क्या, एफरेंट में। उसकी डायमीटर क्या होता है एफरेंट का, वो थोड़ा ज़्यादा होता है क्योंकि उससे जो ब्लड अंदर जाएगा इफरेंट में वो क्या होगा, अगर एफ इफरेंट की जो डायमीटर कम है तो एफरेंट अगर ज़्यादा है तो जानते हैं आप प्रेशर क्रिएट होगा वहाँ पे ग्लोमेरुलस में, अभी दिखाऊंगा आपके मैं। देखिए फिर क्या लिखा है, renal portal vein branches into the kidney, these branches are efferent arterioles. अभी सब आपको क्लियर करूंगा आगे मैं। Forming a mesh capillaries this uriniferous tubule, ultimately together they form the renal venules. चलिए देखते हैं इसमें आप देखिए जो मैं बोल रहा था सेम यहाँ देखिए, ये क्या है, रीनल आर्टरीज है, इसके थ्रू ब्लड जाएगा किससे, इस एफरेंट आर्टरियोल से। मैंने बताया इसका डायमीटर देखिए ज़्यादा है, इसका थोड़ा डायमीटर यहाँ पे कम है। जहाँ कॉमन सी बात है इसमें ब्लड जाएगा तो यहाँ पे प्रेशर क्रिएट होगा, प्रेशर क्रिएट होगा तो यहाँ पे ग्लोमेरुलस से यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे दिख रहा है छलने जैसा दिख रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये छन के जो उसका वेस्ट ये एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट वो कहाँ चला जाएगा, इस नेक रीजन में चला जाएगा, या एपिथेलियम में, सिलेटेड एपिथेलियम या इस नेक रीजन। अब इसको क्या बोलते हैं पूरे को, इसको बोलते हैं हम लोग बोमेन्स कैप्सूल। ओके, अब देखिए यहाँ पे जो वेस्ट मटेरियल है यहाँ जा रहा है, कहाँ कलेक्ट हो रहा है, इस कलेक्टिंग ट्यूब्यूल में। ओके, उसके बाद क्या हुआ, जो ब्लड होगा वो कहाँ चला जा रहा है, ब्लड चला जा रहा है इसमें आगे यूरिन फ्लूइड, जो इसका ये रीनल पोर्टल वेन है अभी आपको बताया मैंने, और रीनल वेन ये इसके थ्रू चला जाएगा आगे बॉडी के बाहर। तो मैंने बताया ना अब आगे आपको कि बन रहा था रीनल पोर्टल वेन, क्या बना रहा था, ये वेन्यूल बना रहा था, और फिर क्या बन रहा आगे, रीनल वेन। तो ये क्या है, इससे ही ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।